हेलो स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Socio Point चैनल पर। आंद्रे बेतेई का Peasant Society आज हम पढ़ने जा रहे हैं। आंद्रे बेतेई का कृषक समाज, बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, और कॉन्सेप्ट तो sociology के नज़रिए से हम देखें तो इम्पॉर्टेंट है ही, साथ में इन जनरल भी ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि हम कई बार कंफ्यूज रहते हैं कि ये फार्मर, पीजेंट है ना, एग्रेरियन, ये सब क्या होता है, नहीं क्लियर होता है। आंद्रे बेतेई की स्टडी है, उसमें आपको क्लियर हो जाएगा कि Peasant Society हम एक्चुअली में किसे कहते हैं, है ना। और सबसे बड़ी बात, ये इंडियन थिंकर है, इंडिया के टर्म में हमें बताएंगे, हम इंडिया से इंट्रोड्यूस होने वाले हैं। आंद्रे बेतेई से बहुत आ, साल पहले और भी थिंकर्स रहे हैं जिन्होंने Peasant Society के ऊपर स्टडी की, उन्होंने भी काफ़ी सारी चीज़ें निकाल करके सामने लाई, हमें दिखाई, तो वो भी चलती चली आ रही हैं हमारी सोसाइटी में। आ, उनके ऊपर भी आ, मतलब वो सारी भी चीज़ें हैं तो उनसे भी कंफ्यूजन होती रहती है। तो बेतेई ने एक बहुत बढ़िया काम किया है कि और सारे थिंकर्स की भी स्टडी को इसके अंदर रखा है और उसका भी एनालिसिस किया है और ये चेक किया है कि क्या वो सारी स्टडीज़ जो बाहर की हैं वो क्या इस इंडिया पे, यहाँ पे क्या वो अप्लाई होती हैं। तो आइए देर ना करते हुए हम लोग शुरू करते हैं। Peasant Society, इसको स्टडी करके इन्होंने किस बुक में लिखा है, एसेज इन कंपैरेटिव sociology, जो कि 1894 में पब्लिश हुई, Hindi में तुलनात्मक समाजशास्त्र पर निबंध। बहुत इम्पॉर्टेंट बुक किसकी, आंद्रे बेतेई की। इस बुक को अगर आपने पढ़ लिया तो आपको इंडिया के बारे में, यहाँ की Peasant Society के बारे में बहुत सारी चीज़ें पता चलेंगी, ठीक है। देखो, जब हमारा देश आज़ाद हुआ उसके बाद ज़रूरत आई, कौन कौन लोग सबसे ज़्यादा थे, जो रूरल प्रोफाइल से जुड़े लोग थे, है ना, वही लोग ज़्यादा थे, वही लोग पिछड़े हुए थे। ज़रूरत पड़ी कि हम उनका डेवलपमेंट करें। अब डेवलपमेंट तो करेंगे, बट सबसे पहले सवाल ये उठा कि हम एक्चुअली में Peasant Society किसे कहेंगे, किस टाइप की सोसाइटी को हम कहेंगे Peasant Society। और इसी सवाल का जवाब ढूंढते हुए काफ़ी सारी स्टडीज़ हुई, लोगों ने बहुत इंटरेस्ट दिखाया ग्रामीण क्षेत्र पर अध्ययन के लिए, ठीक है। अब देखो, जो टर्मिनोलॉजी की बात है तो ये चीज़ आप अभी से क्लियर कर लो कि भारत का जितना भी संपूर्ण ग्रामीण समुदाय आप देखते हो उसको आप कृषक समुदाय या कृषक समाज नहीं कह सकते हो, है ना। इंग्लिश मीडियम को नहीं समझ में आया होगा, सिंपल सा है। भारत का जितना भी आप रूरल कम्युनिटी देखते हो, जितनी भी भारत में रूरल कम्युनिटी पाई जाती है, उस सारी रूरल कम्युनिटी को आप पीजेंट कम्युनिटी या पीजेंट सोसाइटी नहीं कह सकते हो, क्योंकि अगर हम स्ट्रक्चर को देखें, संरचना को देखें, तो जो भारत के गांव हैं वो एक जैसे नहीं हैं। हर एक गांव को अगर हम कंपेयर करें तो दोनों में थिंकर्स कहते हैं, सोशोलॉजिस्ट कहते हैं कि बहुत व्यापक भिन्नता आपको देखने को मिलेगी, बहुत बड़े-बड़े डिफ्रेंशिएशंस आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। बेतेई ने कहा कि अगर हम भारत के जितने भी गांव हैं सबको अगर हम कृषक समाज कहने लगे तो बहुत सारी कठिनाइयाँ हमारे सामने आएंगी, है ना। उनके लिए पॉलिसीज़ बनाने से लेकर के हमारी स्टडी के लिए भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स आएंगी, क्योंकि हर एक गांव का स्ट्रक्चर अलग होता है। इतनी ढेर सारी कास्ट, इतने ढेर सारी डिवीज़न्स, है ना, तो हर एक गांव एक जैसा नहीं होता, ठीक है। हाँ, इस बात से कोई दो राय नहीं है कि हम कुछ ग्रामीण समुदायों को, कुछ रूरल कम्युनिटीज़ को हम कृषक समाज कह सकते हैं, पीजेंट सोसाइटी कह सकते हैं, लेकिन हमारे यहाँ अगर आप पहले से चले आ रहे जो परंपरागत डिविजन्स हैं, है ना, आ, विभाजन है, है ना, ट्रेडिशनल डिवीज़न्स, जैसे कि कास्ट को लेकर के या कृषि को लेकर के भी बहुत सारे डिवीज़न्स हैं कि किसके पास कितना लैंड है, कौन किसकी लैंड पे करता है काम और कौन अपनी लैंड पे करता है, किसकी लैंड बड़ी है, किसकी लैंड छोटी। तो ऐसे करके हमारे यहाँ इक्वालिटी तो आपको दिखाई नहीं देती, है ना, ज़रा से भी इक्वालिटी दिखाई नहीं देती। तो आप पूरे को एक नाम कैसे दे सकते हो कि सब के सब पीजेंट सोसाइटी है, है ना। हमारे यहाँ शुरुआती दौर की अगर बात करें तो ये बड़ा ही बेतेई जी के ही का ही कहना है कि हमारे यहाँ अगर स्टूडेंट्स को रूरल स्टडी करवाई जाती है तो अगर हमें यहाँ पे स्टूडेंट्स को क्या किया जाता है, वो कहते हैं कि पहले क्या किया जाता है, बताया जाता है स्टूडेंट्स को कि शहर क्या होते हैं, सबको क्लियर हो जाता है कि शहर क्या होता है, ठीक है। उसके बाद फिर बताया जाता है कि ग्रामीण क्या होता है, है ना।
और ग्रामीण बताने के नाम पे हम कहते हैं एक होती हैं जनजातीय क्षेत्र और एक होते हैं गैर जनजातीय क्षेत्र, यानी कि एक होते हैं ट्राइबल एरियाज़, एक होते हैं नॉन ट्राइबल एरियाज़। ठीक, शहर तो उनको क्लियर हो गया, अब ट्राइब्स भी पता चल गई है ना, ट्राइबल ट्राइब्स कैसे होते हैं। ठीक है, अब ट्राइब्स पता चल गया, अब जितना बाकी बचा वो कौन होंगे, फार्मिंग क्लास, है ना, हमारे जितने भी वो कौन होंगे, रूरल एरियाज़ होंगे। तो मतलब उन्हें ये शहरी इलाके पता चल गए कौन से होते हैं, ट्राइब्स पता चल गई, अब बाकी जितना बचा वो अंडरस्टूड है कि वो गांव होंगे। बेतेई जी कहते हैं कि इस तरीके से पढ़ाया जाता है जिसकी वजह से कभी भी ये क्लियर नहीं हो पाता, कभी भी ये बिल्कुल कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो पाता कि एक्चुअली में गांव हम किसे कहते हैं, है ना। अब इस तरीके से अंडरस्टूड वाली लैंग्वेज में बता दोगे तो ये कैसे समझ में आएगा, उसकी डिटेलिंग कैसे समझ में आएगी कि यहाँ पे कैसे एग्रीकल्चरल हायरार्की मिलती है, है ना, कृषि से संबंधित संस्तरण आपको ऊंच नीच देखने को मिलती है, कितनी सारी यहाँ पे जातियाँ हैं, है ना, कितने सारे यहाँ पर हाथ से रिलेटेड काम होते हैं, है ना, हैंड वर्क्स होते हैं, हैंडीक्राफ्ट्स होते हैं, काश्तकारी व्यवस्था होती है, और लैंड ओनरशिप से रिलेटेड कितनी सारी डिफ्रेंशिएशन है, यहाँ पर किस तरीके से अपना लोग लेबर देते हैं, और है ना, लेबर देने की भी एक व्यवस्था है, डिवीज़न ऑफ लेबर है यहाँ पर। तो इस तरीके से हम आ, हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है बेतेई के अनुसार कि हम इस चीज़ को डिटेल में जानें, है ना, समझें। अच्छा, बेतेई की ये स्टडी करने से पहले काफ़ी सारे जो फॉरेन थिंकर्स थे, जो कि एंथ्रोपोलॉजिस्ट थे, मानव शास्त्री थे, उन्होंने कृषक समाज के बारे में स्टडी की और हमारे सामने अपनी अवधारणाएं रखी कृषक समाज के बारे में, और बहुत सारे समाजशास्त्री उन्हीं को फॉलो करके हमारे भारत देश के गांव की स्टडी कर रहे थे। समझ रहे हो, मतलब भा, भारत से बाहर के लोगों ने अपने गांव की स्टडी की और उसके हिसाब से जो अवधारणा निकाली, जो कॉन्सेप्ट निकाला, उसी कॉन्सेप्ट को हम लोग फॉलो कर रहे थे कहाँ पे, इंडिया में। ठीक है, तो इसीलिए बेतेई ने सबसे पहले क्या किया, anthropological concept of peasant society के बारे में बताया। ठीक है, और उसको देखा कि यहाँ पर कितना वो लागू होता है। तो हम सबसे पहले जो कि आंद्रे बेतेई ने किया कि कृषक समाज की मानव शास्त्रीय अवधारणाएं कौन सी हैं, ठीक है, तो उसके बारे में इन्होंने क्या किया, एक तरीके से एनालिसिस किया, समीक्षा की। इसमें हम दो लोगों की स्टडीज़ पढ़ेंगे, एक है रॉबर्ट रेडफील्ड और दूसरे हैं कौन, टी शैनन। ठीक है, बेतेई कहते हैं कि जो आपका आज कृषक वर्ग है, कृषक समुदाय है और कृषक समाज, सब में डिफरेंस है, यानी कि peasantry, peasant community, peasant society, सबके सब अलग-अलग हैं, है ना। और हमारे देश में इतना ज़्यादा डिफ्रेंशिएशन, अ, देखने के बाद आप इसको एक ही कैटेगरी में लेकर के नहीं आ सकते हैं, ठीक है। हमारे यहाँ भारत देश को ले लो और बाहर के देशों को ले लो, हर एक कृषक समाज की अपनी अलग-अलग विशेषताएं होती हैं, ठीक है। और सबकी अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक होने के कारण सब में क्या होता है, आप एक क्लियर डिवीज़न देख सकते हो, ठीक है। तो रॉबर्ट रेडफील्ड जो थे वो पहले ऐसे एंथ्रोपोलॉजिस्ट थे जिन्होंने क्या किया, मॉडर्न टेक्निक के अकॉर्डिंग कृषक समुदाय की स्टडी की, समझ रहे हो। और कृषक समुदाय की स्टडी करने के लिए वो मैक्सिको के टेपोजोलान गांव में गए स्टडी के लिए, ठीक है। अब इन्हों-, इन्होंने सोचा कि हम क्या करेंगे, गांव की स्टडी करेंगे और गांव का, अ, इंटरनल स्ट्रक्चर और जो आउटर स्ट्रक्चर है, आंतरिक, आंतरिक संरचना और बाह्य संरचना, दोनों, अ, को हम क्लियर कर देंगे, ठीक है। तो ये लेकर के ये गए थे और फिर उन्होंने टेपोजोलान की स्टडी की और फिर इन्होंने क्या किया, गांव को स्ट-, अ, स्टडी करने के बाद ये कहते हैं कि कृषक समाज का तात्पर्य ग्रामीणों से है जो जीवन निर्वाह के लिए भूमि पर नियंत्रण बनाए रखते हैं, उसे जोतते हैं। कृषि जिनके जीवन का एक ढंग है। जो ग्रामीण उन नगरीय लोगों की ओर देखते हैं एवं उनसे प्रभावित होते हैं जिनके जीवन का ढंग उन्हीं के समान होते हुए भी उनसे कुछ अधिक सभ्य होता है, है ना। थोड़ा सा इन्होंने कंपैरिजन कर दिया है, ठीक है। एग्जाम, ये डेफिनेशन देते थे, इंग्लिश में देख लेते हैं यही definition. Those rural people who control and cultivate their land for subsistence and as a part of a traditional way of life and who look to and are influenced by gentry of townspeople whose way of life is like theirs but not but in a more civilized form, है ना। ये इन्होंने अपनी peasant society and culture book में बताया है, ठीक है।
अब आंद्रे बेतेई ने इसको क्लियर किया है कि इनके मीनिंग को, कि इन्होंने क्या किया, अपनी डेफिनेशन में दो चीज़ों की बात की है। एक तो ग्रामीण जो जिस तरीके से अपने जीवन का निर्वाह करते हैं वो मोड क्या है, वो ढंग क्या है, किस तरीके से, देयर मोड ऑफ लाइवलीहुड, और दूसरा nature of their relationship with other strata, है ना, यानी कि अन्य स्तर के लोगों के साथ उनके संबंधों की प्रकृति कैसी है ना। इन्होंने कहा ना कि बाहर के लोगों से वो प्रभावित होते हैं और उनके, उनका एक अलग ढंग होता है जीवन जीने का, भूमि पर नियंत्रण बनाए रखते हैं, उसको जोतते हैं, इस तरीके से कृषि उनके जीवन का एक ढंग बन जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कि जो लो, जो रॉबर्ट रेडफील्ड है उनके कहने का मतलब है कि जो लोग जो छोटे उत्पादन करते हैं, जो स्मॉल प्रोड्यूसर्स हैं, जो अपनी खेती को जोतते हैं और अपना लाइवलीहुड कमाते हैं, अपनी ज़िंदगी जीते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से बेतेई कहते हैं कि आप देख रहे हैं कि इसमें इन्होंने इकोनॉमिक एस्पेक्ट को कवर किया है, ठीक है। इन्होंने इकोनॉमी पर ज़्यादा फोकस किया है और मेन सोर्स वो क्या मानते हैं कि आप कैसे समझ पाओगे कि कौन पीजेंट है, जब आप इनकी इकोनॉमिक कंडीशन को देखोगे, ये कैसे अपने मोड ऑफ प्रोडक्शन क्या है इनका, किस तरीके से उत्पादन करते हैं, तो इस तरीके से आप जान जाओगे कि कौन होते हैं कृषक, ठीक है। और इन्होंने इनकी जो कल्चरल कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, जो सांस्कृतिक विशेषताएं हैं, कैरेक्टर फीचर्स हैं, उसको ये ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं देते हैं, ठीक है। इस तरीके से रेडफील्ड के कहने का मतलब है कि वो छोटे एग्रेरियन फार्मर्स जो जिनके पास उनकी खुद की भूमि है, मतलब जिनके पास भूमि है खुद की तो क्लियर नहीं है, जिनके पास भूमि है जिस पर उनका नियंत्रण होता है एक सीमा तक, और वो ही क्या होते हैं, पीजेंट होते हैं। और जो क्या करते हैं, अपने उपभोग के लिए, अपने लाइवलीहुड के लिए प्रोडक्शन करते हैं, ठीक है। और अगर आप अब पूछोगे कि फार्मर क्या होता है, ये तो पीजेंट हो गया। अब आप अगर पूछोगे कि फार्मर क्या होता है, तो देखो ये लोग क्या कर रहे हैं, अपने लाइवलीहुड अर्न करने के लिए, अपनी आजीविका का उपार्जन करने के लिए क्या कर रहे हैं, खेती कर रहे हैं, उस पर काम कर रहे हैं और फिर अपना उपभोग कर रहे हैं, कंजम्पशन कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन फार्मर वो होते हैं जो खेती किसके लिए करते हैं, ट्रेडिंग के लिए, व्यापार करने के लिए, एक ऑक्यूपेशन होता है उनका एक, ठीक है। तो वो लोग जो प्रॉफिट कमाते हैं खेती के ज़रिए, वो लोग क्या होते हैं, फार्मर होते हैं, ठीक है।
और ये लोग जो बाहर के कुलीन वर्ग हैं, जो नगरों के कुलीन वर्ग है ना, तो उन जो बहुत अमीर हैं, जिनके पास सारी फैसिलिटीज़ हैं, ठीक है, या नगर के जो अभिजात वर्ग हैं ना, जो एलीट क्लासेस जिनको कहते हो आप, उनसे वो लोग क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा प्रभावित होते हैं और ये लोग उनको अपने से ऊंचा मानते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से कुछ उन्होंने बताया कि पीजेंट सोसाइटी क्या होती है। अब यहीं पर आपके बेते एनालिसिस करते हैं, इसका एवेल्युएशन करते हैं और बोलते हैं कि आपने कहा कि जो निम्न स्तर वाले कृषक हैं, आ, मतलब जो जितने भी पीजेंट हैं वो किससे आ, किसके सामने अपने आप को अपनी मतलब किसके सामने हीन भावना आ, फील करते हैं, किसके सामने अपने आप को लो महसूस करते हैं, आपने कहा कुलीन वर्ग, है ना। बेते कहते हैं कि यहाँ पे कुलीन वर्ग तो बाद में हमारे इंडिया की अगर हम बात करें तो यहाँ पर एक गांव के अंदर ही इतना ज़्यादा डिवीज़न है, बड़े किसान छोटे किसान, तो आपको कस्बों और शहर की तरफ जाने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। गांव के अंदर ही बहुत सारे विभेद विभाजन पाए जाते हैं, जिसको हम क्या कह सकते हैं, cleavage, C L E A V A G E. चलिए आइए अब हम टी शैनन के बारे में जान लेते हैं। इन्होंने पीजेंट सोसाइटी के को स्टडी किया और उन्होंने कहा पीजेंट सोसाइटी को हम फोर कैरेक्टरिस्टिक्स के ज़रिए समझ सकते हैं, है ना। आप पढ़ लीजिएगा, लिखा भी हुआ है सब कुछ। नंबर वन है आपका खेत, सॉरी कृषक परिवार का, ये पहला पॉइंट आप देख रहे होंगे। अच्छा, ये टी शैनन की स्टडी है, ठीक है, टियोडोर शैनन, जिन्होंने किस किताब में ये सारी बातें लिखी हैं, पीजेंट्स एंड पीजेंट सोसाइटीज़, ठीक है। तो चलो पहला वाला पढ़ लो। कृषक परिवार का खेत बहुआयामी सामाजिक संगठन की मौलिक इकाई है। Peasant family form is the basic unit of multi dimensional organisation. Second, कृषक समाज में भूमि ही आजीविका का प्रमुख साधन है, जो एक कृषक की उपभोग की आवश्यकताओं के बड़े हिस्से को पूरा करता है। In the peasant society, land is the main means of livelihood which fulfills a large part of consumption needs of a peasant. समझ गए? आराम से पढ़ना है ना, इसको पॉज करके आराम से पढ़ना, समझ जाओगे, ठीक है। थर्ड है, कृषक समुदाय की अपनी एक परम विशेषता परंपरागत संस्कृति होती है जो लघु समुदाय की जीवन विधि से बहुत कुछ मिलती जुलती है। यह संस्कृति एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को हस्तांतरित होती रहती है। इसमें परिवर्तन को कोई प्रोत्साहन नहीं दिया जाता। A characteristic of the peasant community is the traditional culture which is very similar to the way of life of the little community. This culture keeps on going, transferred from one generation to another. No encouragement is given to change in it. ठीक है, फिर then next point है आपका, इसकी आर्थिक स्थिति निम्न होती है तथा इस पर बाह्य समूहों का एक स्पष्ट प्रभाव देखने को मिलता है। Its economic condition is low and a clear influence of external groups is visible on it. तो इस तरीके से पीजेंट सोसाइटी के बारे में थियोडोर शैनन और रॉबर्ट रेडफील्ड दोनों ने बताया, बट दोनों की बातों को आंद्रे बेतेई खारिज करते हैं, स्वीकार नहीं करते हैं। और अब हम जानेंगे कि बेतेई के अनुसार कृषक समाज की समाजशास्त्रीय अवधारणा क्या है, sociological concept of peasant society according to Andre Beteille. ठीक है, तो बेतेई ने तीन विशेषताएं बताई, कहा थी कि थ्री कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, उसके आधार पर हम कृषक समाज की अवधारणा को स्पष्ट कर सकते हैं। He clarified the concept of peasant society on the basis of three main features. पहला आप देख रहे हैं, कृषक भूमि से जुड़ा होता है। Peasant is attached to the land. समझ रहे हैं आप कि मतलब कृषक जो होता है, एक जो पीजेंट होता है, वो अपनी भूमि से जुड़ा हुआ होता है। वो अपनी भूमि को, अपनी लैंड को अपने लेबर का एक बेस मानता है, अपने श्रम का एक आधार मानता है। और इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि वो आ, उस पर्टिकुलर लैंड का ओनर हो, वो उसकी ही भूमि हो। ठीक है, एक इंसान का किसी लैंड पर उसका ओनरशिप हो या वो किसी किराए की भूमि पर जुताई करता हो, ठीक है, उस पर अगर वो कृषि कर रहा है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ठीक है, वो आ, फिर भी एक कृषक हो सकता है। वो लेबर देता है लैंड को और लैंड बेस होता है उसके लेबर का। ठीक है, इस तरीके से एक कृषक भूमि से जुड़ा हुआ होता है। The next point है आपका, संपूर्ण समाज में कृषक की स्थिति निम्न होती है। The position of peasant in the whole society is low. ठीक है, हम लोग जब भी आ, किसानों की या कृषकों की, वो जो हम लोग इमेजिन करते हैं ना अपने दिमाग में एक किसान का पिक्चर, वो एक्चुअली में पीजेंट होता है, कृषक होता है, जिसको हम बहुत सिंपल सी लाइफ जीते हुए देखते हैं। एक सिंपल सा उसका कच्चा सा घर होता है, थोड़े बहुत जानवर होते हैं और सादे कपड़ों में होता है। तो और वो क्या करता है, उसके पास फैसिलिटीज़ बहुत कम होती हैं, है ना, खर्चीला टाइप नहीं दिखता है उसके घर में, हमें फ्रिज, एसी, कूलर ये सारी चीज़ें नहीं दिखती हैं, है ना। तो ये, ये पिक्चर किसका है? कृषक का है हमारे दिमाग में, है ना। तो कहने का मतलब आंद्रे बेतेई भी ये स्वीकार करते हैं कि कृषकों की जो स्थिति होती है समाज में वो थोड़ा ऊंची नहीं होती है, है ना, उनकी स्थिति हम लो में लेकर के आएंगे, ठीक। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि सोसाइटी में एक इंसान है जो इतना ऐसी लाइफ जी रहा है, तो हम सीधे सीधे कह सकते हैं कि ये जो हाई क्लास वाली सोसाइटी हो, लोग होते हैं, है ना, यानी कि कुलीन वर्ग के जो लोग होते हैं, इनके जस्ट अपोजिट ये लोग होते हैं, है ना। अब जैसे कुलीन वर्ग है तो कुलीन वर्ग के पास बहुत सारी भूमि होगी, उस पर वो खेती करेगा बट खुद से नहीं करेगा, वो खेती करवाएगा, श्रमिकों को रखेगा अपनी खेती पर, ठीक है, अपनी लैंड पर वो श्रमिकों से काम करवाएगा। मतलब आप ये क्लियरली देख सकते हो, हैं तो दोनों डिपेंडेंट खेती पर, बट एक जो है जिसके पास इतनी छोटी भूमि है कि कई बार उसको बहुत मुश्किल होती है कि अपना लाइवलीहुड प्रॉपरली अर्न कर सके, पूरे साल भर अपने परिवार का भरण पोषण कर सके। दूसरी ओर एक ऐसे कुलीन वर्ग पाए जाते हैं जो अपने इतना सारा लैंड है कि उस पर खुद से वो काम भी नहीं कर पा रहे हैं, है ना, खुद से काम करते नहीं हैं वो, वो किसको रखते हैं, वर्कर्स, वर्कर्स नहीं, ये पीजेंट्स को काम पे रखते हैं, ठीक है। देन आते हैं हम लोग नेक्स्ट पॉइंट पर, जो कि है क्या, श्रमिकों के समान कृषकों को नहीं माना जा सकता। A peasant can not be treated as labourer, है ना। कई बार आप लोग बोलते हो देखो खेत में श्रमिक काम कर रहा है, एक लेबर वर्क कर रहा है, किस पे, लैंड पे, तो ये गलत है। ये बात तो क्लियर है कि दोनों ही बड़े गरीब हैं, दोनों ही इकोनॉमिक एक्सप्लॉयटेशन का शिकार हो रहे हैं, दोनों का ही आर्थिक शोषण हो रहा है। लेकिन ये जो शोषण का नेचर है, ये जो एक्सप्लॉयटेशन का नेचर है, दोनों का डिफरेंट है। एक क्या कर रहा है, एक खेती से जुड़ा हुआ नहीं है, एक को खेती नहीं आती है, उसको अपना लेबर देना आता है, वो किसी भी तरीके से दे सकता है, बट एक जो है सिर्फ खेती करना जानता है, मतलब वो खेती भी कर सकता है और भी काम कर सकता होगा, बट वो क्या कर रहा है, खेती कर रहा है। लेकिन हमें क्या करना है, बेते ने कहा कि कृषक और श्रमिक दोनों में हमारे लिए डिफरेंस होना चाहिए, ठीक है, दोनों को हम एक ही कैटेगरी में नहीं रख सकते हैं। इसके बाद आगे जो रेडफील्ड ने अवधारणा दी है कृषक समाज की, जिसको इंडिया में बहुत ज़्यादा फॉलो किया जा रहा था, इसका ये क्लियर इवेल्युएशन करते हैं और हमारे सामने इसका एवेल्युएशन प्रेजेंट करते हैं, ठीक है।
आ, जो आपके आंद्रे बेतेई ये कहते हैं कि जो रॉबर्ट रेडफील्ड ने कृषक समाज की अवधारणा दी है, जो Peasant Society का कॉन्सेप्ट दिया है, बहुत ही ज़्यादा भ्रमित करने वाला है, ठीक है। ये आ, हमारे यहाँ तो बिल्कुल भी इसको हम अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है। और दूसरी बात कि इन्होंने जिस तरीके से अपने अपनी इस थ्योरी को दिया है, आपने ऊपर भी देखा कुछ पॉइंट्स रॉबर्ट रेडफील्ड के, तो उस हिसाब से अगर हम अपने भारत देश में देखें तो हमारे यहाँ जो आ, जो यहाँ के नॉन ट्राइबल एरियाज़ हैं, जो नॉन ट्राइबल विलेजेस हैं, वो भी इतने ज़्यादा स्ट्रेटिफाइड हैं, इतने ज़्यादा उनमें डिफ्रेंशिएशन देखने को मिलता है कि हम उनको कृषक समाज तो नहीं कह सकते, है ना। अगर हम यहाँ की जो, अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में आ, कुछ ऐसी जनजातियां हैं जो क्या करती हैं, इधर उधर जाती रहती हैं, आ, मतलब एक जगह नहीं रहती हैं, अपना शिकार करती हैं, फल फूल खाती हैं, है ना, एक जगह नहीं रहती हैं। तो अगर हम उन जनजातियों को छोड़ दें और बाकी जनजातियों की बात करें तो अगर हम उनके इस तरीके से उनका एनालिसिस करें ना, तो भी रॉबर्ट रेडफील्ड के अनुसार वो पीजेंट बन जाएंगे, है ना। तो समझ रहे हो कि वो भी रॉबर्ट रेडफील्ड की तरह अगर उनके आ, सारे कैरेक्टरिस्टिक्स को देखें तो हमारे यहाँ की वो ट्राइब्स भी जो एक जगह रह कर के खेती करके अपना आजीविका का उपार्जन करती हैं, वो भी वो भी Peasant Society के अंदर आ जाती हैं, है ना। तो इस तरीके से हमारे लिए तो ये बिल्कुल भी उपयुक्त नहीं है कि हम रॉबर्ट रेडफील्ड के कॉन्सेप्ट को आ, समझें। यहाँ पे हमारे यहाँ संथाल, उरांव, मुंडा, बहुत सारी खासी ऐसी जनजातियाँ हैं जिनको हम लोग क्या करते हैं, आ, अगर उसको देखें तो हम उसको भी क्या कह सकते हैं, कृषक समाज कह सकते हैं। बट उन्होंने तो कहा कि नॉन ट्राइबल एरियाज़ वाली ही लोग कृषक समुदाय के अंदर आती हैं, बट हमारे यहाँ तो जनजातियाँ भी आ जाती हैं कृषक समुदाय के अंदर, है ना। तो कुछ पॉइंट्स हैं जिसका एनालिसिस करते हैं। रॉबर्ट रेडफील्ड ने कहा कि जो Peasant Society होती है वो एक होमोजेनस कम्युनिटी होती है, है ना। तो ये भी गलत है, हमारे यहाँ होमोजेनिटी तो बिल्कुल भी नहीं दिखती, समरूपता तो एकदम नहीं दिखती, ठीक है। बहुत सारे ऐसे किसान हैं जो किसी की भूमि पे काम करते हैं, किसी की खुद की भूमि है, किसी के पास बहुत सारी भूमि है, है ना। तो बहुत सारा यहाँ पे स्ट्रेटिफिकेशन है। और रॉबर्ट रेडफील्ड क्या कहते हैं, सेकेंड पॉइंट, कुलीन वर्ग में कोई कृषक शामिल नहीं होता। No peasant class is included in the elite class. बिल्कुल ऐसा नहीं है, हमारे यहाँ बहुत सारे ऐसे एलीट क्लासेस हैं जिनके पास बहुत सारा लैंड है, है ना। और उन्होंने कहा कि जो एलीट क्लास होते हैं रॉबर्ट रेडफील्ड ने, वो कहाँ रहते हैं, नगरों में रहते हैं, टाउन्स में रहते हैं। बट हमारे यहाँ तो आप कुलीन वर्गों को गांव के अंदर भी देख सकते हो, है ना।
साथ साथ रहते हैं वो सब। फिर नेक्स्ट पॉइंट जो कि रॉबर्ट रेडफील्ड ने कहा कि कृषक समाज अविभेदीकृत अवस्तरीकृत समुदाय होता है। Peasant society is an undifferentiated and not stratified community. तो ये तो आपको क्लियर ही है कि कितना ज़्यादा स्ट्रेटिफिकेशन देखने को मिलता है। आपकी जो बेते जी हैं उन्होंने तमिलनाडु के तंजौर ज़िले के श्रीपुरम गांव का स्टडी किया था और उन्होंने उस गांव में क्या देखा कि उस गांव में श्रीपुरम विलेज में 349 परिवार रहते थे और उस परिवार में नाइन्टी टू फैमिलीज़ जो थी वो ब्राह्मण्स थी, ब्राह्मण की फैमिलीज़ थी, ठीक है। और ये जो ब्राह्मण की फैमिलीज़ थी 92, वो दूसरी जातियों से अलग क्षेत्र में रहती थी। रहते तो एक ही गांव में थे, लेकिन वो लोग क्या करते थे, डिफरेंट एरिया में रहते थे। वो सब मतलब एक साथ घुल मिल करके एक ही जगह मिक्सअप हो करके नहीं रहते थे। वो अपने आप को ऊंचा समझते थे और वो उनका जो हैबिटेशन था वो डिफरेंट साइड था गाँव के, ठीक है। और ये जो ब्राह्मण्स थे इनका जीवन शैली ऐसी थी कि इनको किसी भी तरीके से कृषक आप नहीं कह सकते, पीजेंट नहीं कह सकते। गांव के जो कृषक थे उनसे उनकी जो वेशभूषा, जीवन शैली, व्यवसाय के व्यवसाय के क्षेत्र, यानी कि उनका रहन सहन का तरीका, लाइफस्टाइल, ऑक्यूपेशन जो वो लोग करते थे वो सब डिफरेंट थे, ठीक है। तो इनके पास जो लैंड थी उस पर भी ये खुद काम नहीं करते थे, अपनी भूमि को जोतने के लिए देते थे, ठीक है। और ये लोग क्या करते थे, ये सब भूमि वूमि जोतते वोतते नहीं थे अपनी खुद से, वो लोग अपना कोई ट्रेडिशनल उनका काम होता था तो वो लोग वो करते थे। और इसके अलावा बहुत सारी नॉन ब्राह्मण कास्ट रहती थी इस गांव में, श्रीपुरम गांव में गैर ब्राह्मण जनजातियाँ रहती थी, ठीक है। तो यहाँ का ट्रेडिशन ऐसा था नॉन ब्राह्मण जाति के लिए, <clears throat> गैर ब्राह्मण जन जातियों के लिए, कि ये लोग के पास जो भी भूमि रहती थी ये लोग क्या करते थे, उस भूमि पर खुद से खुद से नहीं उस पर कृषि उगाते करते थे। ये लोग क्या करते थे, जो वहाँ की लोअर कास्ट थी, निम्न जातियाँ थी, उनसे उस पर काम काम करवाते थे, कृषि करवाते थे। तो इस तरीके से आप देख रहे हो यहाँ पर ये जो श्रीपुरम गांव पे स्टडी की बेते ने, और वहाँ पे उन्होंने पाया कि कोई अपनी लैंड पर तो काम ही नहीं कर रहा है, और काम कौन कर रहा है, जो लोअर कास्ट हैं, वेला, कल्ला, पादचई, ये तीन जातियाँ विभाजित थीं, तीन जो निम्न जातियाँ थीं तीन समूहों में विभाजित थी, वेल्ला, कल्ला और पादचई, ठीक है। और ये लोग क्या करते थे, ये सब पीजेंट सोसाइटी, पीजेंट कम्युनिटी के अंदर आएंगे, ठीक है, पीजेंट क्लास के अंदर आएंगे। ये लोग क्या करते थे, इनके पास खुद की लैंड भी नहीं होती थी, ठीक है।
तो ये सारी चीज़ें श्रीपुरम के बारे में सुनने के बाद आप ये कह सकते हो ना कि पूरा श्रीपुरम गांव को हम पीजेंट सोसाइटी तो बिल्कुल नहीं कह सकते। वहाँ की जो तीन जातियाँ हैं जो कृषि का काम करती हैं, सिर्फ उन्हीं को हम पीजेंट कम्युनिटी के अंदर रखेंगे, है ना। पूरा गांव पीजेंट सोसाइटी के अंदर तो बिल्कुल भी नहीं आ रहा है। तो ये पॉइंट इनका बिल्कुल भी गलत हो जाता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है आपका, अवधारणा का आधार उनकी आर्थिक अवस्था है। The basis of the concept is their economic condition, ठीक है। तो यहाँ पर रॉबर्ट रेडफील्ड के कहने का मतलब है, ये जो आप कॉन्सेप्ट देख रहे हो पीजेंट सोसाइटी का, इसका बेस क्या है आपका कि कैसी अर्थव्यवस्था होगी एक इंसान की, इकोनॉमिक कंडीशन कैसी है, आर्थिक अवस्था कैसी है। तो ऐसा इसको भी इन्होंने रिजेक्ट किया बेते ने। इन्होंने कहा कि अगर कहीं की आप स्टडी कर रहे हो, खासकर भारत देश की, तो आप वहाँ का जो कल्चरल सिचुएशन है उसको तो आप बिल्कुल भी नज़रअंदाज नहीं कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप इकोनॉमिक बेसिस को भी देखो तो सेम इकोनॉमिक बेसिस के ऐसे लोग भी मिलेंगे जिनको खेती नहीं आती होगी, तो वो पीजेंट क्लास के अंदर कैसे आएंगे, नहीं आएंगे, ठीक है। और कल्चर को तो आप बिल्कुल भी नेग्लेक्ट नहीं कर सकते हो, सिर्फ और सिर्फ इकोनॉमी को कैसे लेकर के आप चल सकते हो। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कि आंद्रे बेतेई ने रेडफील्ड और शैनिन दोनों की बातों पर अपनी असहमति व्यक्त की है और उन्होंने अपने श्रीपुरम गांव का एग्जाम्पल देकर के भी समझाया कि उन्होंने खुद श्रीपुरम गांव की स्टडी की है और कितने सारे डिफ्रेंशिएशन देखने को मिले, कितनी सारी ऐसी चीज़ें मिली जो इन दोनों लोगों की अवधारणाओं को रिजेक्ट करती हैं। साथ में उन्होंने कहा कि जैसे कि वेस्टर्न थिंकर्स ने स्टडी की है कृषक समाज की, उसके हिसाब से भी अगर आप श्रीपुरम गांव को देखें तो उसको आप पीजेंट सोसाइटी कहोगे ही नहीं, है ना, जबकि वहाँ पर पीजेंट सोसाइटी पाई जाती है उसके अंदर। लेकिन आप अगर पश्चिमी लेखकों के अनुसार पढ़ोगे तो वहाँ पे तो आप उसको तो कभी पीजेंट सोसाइटी आप कहोगे ही नहीं, है ना। आपको अभी बताया ना, यहाँ पर फिर भी ऐसे कुछ परिवार हैं जो क्या कर रहे हैं, पीजेंट सोसाइटी के कैरेक्टरिस्टिक्स से मैच हो रहे हैं, है ना। तो चलिए अब हम लोग और ज़्यादा बेते के व्यूज़ देख लेते हैं, बेते ने और ज़्यादा क्या कहा है उनके अनुसार। तो वो कहते हैं कि आप भूमि को खुद से जोतना चाहिए। एक तो ये विशेषता है कि अगर लैंड है तो उस पर खुद से जुताई करो तो ही आप कृषक कहलाओगे, ठीक है। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि कृषक का उसकी भूमि से खुद से मतलब लगाव होना चाहिए, उत्पादन का लक्ष्य मुख्यतः उपभोग होना चाहिए, मतलब कंजम्पशन आपका गोल होना चाहिए। आप खेती क्यों कर रहे हो? ताकि आप अपने परिवार को खिला सको, ये नहीं कि ऑक्यूपेशन, ये नहीं कि प्रॉफिट, ठीक है। और साथ में आप एडवांस टेक्नोलॉजीज़ का भी उसमें यूज़ नहीं कर रहे हो। खेती आप पिछड़ी पिछड़ी हुई है, आपकी खेती में पिछड़ापन दिख रहा है, ठीक है। और खेती में स्त्रियों का आपको डायरेक्ट कंट्रीब्यूशन दिख रहा है, वो लोग भी जा रही हैं खेतों में काम करने के लिए, ठीक है। तो इस तरीके की कुछ विशेषताएं दी उन्होंने और कहा इस तरीके से आप जान सकते हो कि कृषक वर्ग हम किसे कहेंगे, पीजेंट सोसाइटी या पीजेंट क्लास हम किसे कहेंगे, ठीक है। कि, आ, कोई गांव है और पूरे गांव को आप ये नहीं कह सकते कि ये पीजेंट सोसाइटी से रिलेटेड है। तो बेतेई कहते हैं कि आप पूरे गांव को मत कहिए पीजेंट सोसाइटी या पीजेंट कम्युनिटी, ठीक है। ये एक यूनिट हो सकती है, एक फैमिली हो सकती है, ठीक है। तो अगर आप इसको एक छोटी यूनिट के रूप में यूज़ करना शुरू करो तो ज़्यादा सही रहेगा। पूरे एक होल कम्युनिटी को कहना ज़रूरी नहीं है अगर उससे उसकी विशेषताएं मेल नहीं खाती हैं। आप इसकी यूनिट क्या रखो, फैमिली को रखो, ठीक है। इसके अलावा ये अपना एक स्टेटमेंट देते हैं कि वास्तविक अर्थों में कृषक परिवार वह है जहाँ परिवार के सभी सक्रिय स्त्री और पुरुष दोनों खेती में काम करते हैं, खेतों में। A peasant household in, uh, in the true sense in one in which all its active members, both men and women, है ना, both men and women work on the farm, ठीक है। मतलब दोनों लोग साथ में क्या कर रहे हैं, खेती करते हो। क्योंकि गांव का ये है ना कि अगर गांव में औरतें अगर काम करती हैं, स्त्रियां काम करती हैं, तो बहुत ही ज़्यादा उसका स्टेटस लो हो जाता है, है ना। कहते नहीं है कि हम औरतों से काम नहीं करवाते, अभी भी सुनते हो, है ना, ऐसे हमारे यहाँ अभी भी धारणा प्रचलित है, है ना, कि है ना। तो इस तरीके से कहते हैं कि जब बहुत ज़्यादा गरीबी होती है तो औरतें और जो मेंस हैं, आदमी, दोनों दोनों मेंस कह रही हूँ, मेन जो होते हैं वो दोनों क्या करते हैं, साथ में मिलकर के खेतों में काम करते हैं। लेकिन जैसे ही उनका थोड़ा सा लेवल ऊंचा होता है, जैसे ही वो लोग उनकी आर्थिक स्थिति थोड़ी सी ऊंची होती है, तो सबसे पहले ये कहते हैं कि भाई तुम घर में रहो, सब मैं करूँगा, है ना, तुम कुछ नहीं करोगी, मैं सब कुछ करूँगा। तो इस तरीके की अभी अभी देखो यही सारा क्या है, यही ये हमारी क्या है, जड़ें हैं, है ना, यही सारी बातें।
अभी भी क्या करते हैं, औरतों को ऐसे करते हैं कि मैं आ, कमाई नहीं खाऊंगा, है ना, औरत की कमाई मैं नहीं खाऊंगा, औरत घर का काम करेगी, है ना, तुम्हारा काम है घर का काम करना। तो इस तरीके से क्या है, पहले के टाइम में भी पीजेंट हम किसको कह रहे हैं, जो सबसे लो है, और लो कौन है, जिनके पास खाने के भी लाले पड़े हुए हैं। अब वो लोग क्या करेंगे, औरतों मजबूरी है भाई, है ना, खाने के लिए कमा कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। तो औरतें भी अपने बच्चों के लिए, है ना, सब परिवार के लिए क्या करती हैं, काम करती हैं। और जैसे ही उनकी इकोनॉमिक कंडीशन थोड़ी अच्छी हो जाती है, सबसे पहले औरतों को घर के अंदर किया जाता है, है ना। आ, आ, उन्होंने जो आपके बेते हैं, इन्होंने एक चाइना के एक गांव का एग्जाम्पल दिया। चाइना का गांव का नाम है she sorry फ़ी शाओतुंग, देख रहे हो आप, फ़ी शाओतुंग का एग्जाम्पल दिया, ठीक है। उन्होंने कहा कि वहाँ पर जो ये जो ये गांव है, यहाँ पर कृषक परिवारों में स्त्री और पुरुष में कोई भी स्पष्ट श्रम विभाजन नहीं है, है ना। आज आज देखते हो ना, आप कहते हैं स्त्रियों से तुम घर का काम करो, मैं बाहर का काम करूँगा, मैं अर्न करके लाऊंगा, तुम बच्चों को संभालोगी। तो वहाँ पर मतलब गरीबी जब होती है, कोई कोई भी काम करे, तुम जो काम कर सकते हो वो तुम काम करो, है ना। तो वही कहते हैं कि कह रहे हैं कि फ़ी शाओ तुम गाँव को अगर आप देखो तो वहाँ पर कोई भी स्पष्ट श्रम विभाजन, डिवीज़न ऑफ लेबर नहीं है कि किसको कौन सा काम करना है। बहुत सारे ऐसे मामलों में तो खेती में ही, खेती में बहुत सारे ऐसे काम हैं जब स्त्रियाँ बहुत ज़्यादा काम करती हुई दिखाई पड़ती हैं, पुरुष भी आ, उनके आगे कुछ भी नहीं है, है ना, वो पुरुषों से भी ज़्यादा काम करती हैं। तो इस तरीके के परिवार कृषक समाज की अवधारणा के बहुत ज़्यादा निकट हैं। समझ गए ना, बहुत क्लियर हो गया होगा अब आपको, नहीं क्लियर हुआ है तो दोबारा देख लेना, ठीक है। तो इस तरीके से खेती में परिवार की स्त्रियाँ जो होती हैं वो भी सहभाग करती हैं। ये भी जब आप कृषक समाज को पढ़ते हो तो इसको भी अपने दिमाग में रखना, है ना। हाँ, ये देखो, ये जो स्त्रियों से काम लेने का ये जो बात हम कर रहे हैं ना, इस तरीके की डिवीज़न ऑफ लेबर की, ये क्या है, ये हम इकोनॉमिक बेस पे कैसे समझ सकते हैं जब तक हम कल्चर को नहीं समझेंगे, है ना। हमारा कल्चर हमें बता रहा है कि हमारे कल्चर कैसा है कि स्त्रियों से काम मत लो, अगर आपने स्त्री से काम लिया तो अपने आप समझ लो सोसाइटी में नीचे हो गए, है ना। ये कल्चर है, इसको आपने समझा तो आपने कृषक समाज की एक और खासियत को समझ लिया, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, नेक्स्ट पॉइंट के हिसाब से जो आंद्रे बेतेई हैं ये कहते हैं कि ये बिल्कुल भी सही नहीं है कि हम जनजातियों को अलग अर्थ में इनको हम स्टडी करते हैं, ये तो हमारे साथ रहती है ना, हमारी ही सोसाइटी के अंदर रहती हैं और एक लंबे समय से एक कृषक की तरह अपना जीवन यापन कर रही हैं, एक पीजेंट की तरह अपनी लाइफ को चला रही हैं, ठीक है।
आज भी आज भी और लगातार वो कृषक समाज से जुड़ रही हैं और उन्हीं की कैरेक्टरिस्टिक्स आप, कृषक समाज के कैरेक्टरिस्टिक्स आप जनजातियों के अंदर देख सकते हो आप, है ना। जनजातियों के बारे में हमारे मन में जो समाजशास्त्रीय विवेचनाओं के आधार पर धारणा बनी हुई है, मतलब जो एंथ्रोपोलॉजिस्ट उनकी स्टडी करके लेकर के आते हैं, ठीक है, एक्चुअली में जनजातियों का जीवन उससे बहुत डिफरेंट है, है ना। आज जो, जो ट्राइब्स हैं वो ट्रांजिशन की कंडीशन में ज़्यादा मोस्ट जो ट्राइब्स हैं उनका जीवन कृषक समाज की तरह हो रहा है, Peasant Society की तरह, है ना। आप देखते हो ना, आज हम लोग एसटी को रिजर्वेशन देते हैं, वो भी हमसे जुड़ रही हैं लगातार। तो इसीलिए उन्होंने कहा कि अधिकांश परिवारों का जीवन कृषक के समाज होता जा रहा है। The life of most of the tribal family is becoming like that of the peasant society. तो इसको भी आप डिफरेंट एस्पेक्ट में ले जा करके बिल्कुल एंथ्रोपोलॉजिकल वे में नहीं स्टडी कर सकते हो, इसको भी आप Peasant Society के अंदर ही स्टडी करो, इनको भी आप पीजेंट मानो, है ना, क्योंकि ये लोग भी तो कृषक हैं, ये भी तो भूमि पर काम कर रहे हैं, ये भी तो अर्निंग कर रहे हैं। यहाँ पर भी तो स्त्रियाँ भी काम करती हैं ट्राइब्स में, है ना, स्त्री भी जाती हैं लैंड में काम करने के लिए। और क्या कहते हैं वो, कृषकों और श्रमिकों की बाजार स्थितियाँ एक दूसरे से भिन्न हैं। Market condition of farmer and labourers are very different from each other. देखो, बेतेई ने कहा है कि जो आप फिज़िकल लेबर करते हो, शारीरिक श्रम जो करते हो, वो तो मेन कैरेक्टरिस्टिक है किसका, कृषक समाज का, है ना, कि फिज़िकली आप हार्ड वर्क करते हो। बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप कृषक और श्रमिक दोनों को एक ही कैटेगरी में रख दोगे, पीजेंट को और लेबरर्स को आप कहोगे सेम है, सेम नहीं होते हैं। अगर हम प्रैक्टिकली देखें तो कृषकों और श्रमिकों की बाज़ार स्थितियाँ एक दूसरे से बिल्कुल भिन्न होती हैं। मार्केट कंडीशंस को अगर आप देखो तो दोनों की कंडीशंस बिल्कुल भिन्न हैं, बिल्कुल डिफरेंट है। जो आपके श्रमिक होते हैं, जो लेबरर्स होते हैं, वो चाहे तो इंडस्ट्रीज़ में जाएं काम करने के लिए, है ना, या, या चाहे तो वो कहीं, आ, कहीं सैलरी लेकर के कहीं पर नौकरी करें, है ना, या वो किसी ऐसी फैक्ट्री में काम करें जो उसकी नहीं है, जिस पर सिर्फ वो काम कर सकता है। तो इस तरीके से वो कोई भी काम कर सकते हैं। दूसरी तरफ जो कृषक होते हैं, कृषक का अपने उत्पादन के साधन पर स्वयं नियंत्रण होता है। उसके पास छोटी लैंड हो सकती है, वो उस पर काम करता है, या किसी की लैंड पे रेंट पे काम करता है, है ना। मतलब आ, वो लैंड से रिलेटेड वर्क करता है और उसका उत्पादन के साधन पर नियंत्रण होता है खुद से, ठीक है।
ये भी मानना बिल्कुल भी उचित नहीं है कि सामान्य श्रमिकों की तरह कृषक भी निम्न स्तर का एक ऐसा व्यक्ति है जिसका तरह तरह से शोषण होता रहता है। इस बात को समझ में समझ में आया आपको? जो आपका लेबर क्लास होता है वो बहुत तरीके से एक्सप्लॉइट होता है। एक तो उसे हर जगह कहीं पर भी काम ढूंढना पड़ता है, जहाँ पर भी काम मिला, जिस तरीके का भी काम मिला तो उसको उसी तरीके से एक्सप्लॉइट किया गया। पर यहाँ पर इतना ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन आपको उसकी तरीके से, अगर उससे कंपेयर करो तो उस तरीके से यहाँ पे पीजेंट का इस तरीके से एक्सप्लॉयटेशन आपको देखने को नहीं मिलेगा। और जो एक्सप्लॉयटेशन होता है उस पर जो ये लोग रिएक्शंस देते हैं वो भी डिफरेंट डिफरेंट होता है, है ना। मतलब कहने का है कि आप कृषकों को श्रमिकों की तरह तो बिल्कुल नहीं मान सकते, ठीक है। तो यही सारी चीज़ें थी, आपको क्लियर हो गया होगा यही कॉन्सेप्ट है किसका, आंद्रे बेतेई का। और प्लीज़ कमेंट ज़रूर करिएगा, कोई डाउट हो तो ज़रूर बताइएगा और फीडबैक तो ज़रूर दिया करिए कि कैसा लगा, है ना। इसमें कोई कंजूसी नहीं होनी चाहिए। चलो ठीक है, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।